ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। चलिए सीहोर चलते हैं और आपको इस पूरी वीडियो में बहुत ही विस्तार से समझाऊंगा कि बहुत कम पैसों में कैसे आप सीहोर पहुंच सकते हैं और अपना रुद्राक्ष ले सकते हैं, कुबेरेश्वर महादेव के दर्शन कर सकते हैं। सामने आपको महादेव भी दिख रहे होंगे, तो वीडियो की शुरुआत करते हैं हर हर महादेव के नाम से। यहाँ पर मैं अपने घर से निकल चुका हूँ, गाड़ी में बैठा हूँ, सीधा यहाँ से मैं स्टेशन जाऊँगा। पूरी जानकारी आपको स्टेशन से चल के हुए और स्टेशन तक पहुँचते हुए दूंगा कि कैसे जाना है और क्या की और क्या क्या चीज़ें यहाँ पर आपको करनी होंगी, ठीक है। स्टेशन में बस पहुंचने वाला हूं, स्टेशन पहुंच के ही सारी बात आपको फिर मैं वहां पे बताता हूं, ठीक है। ये जो स्क्रीन पर आपको वीडियो दिख रही होगी, यहाँ पर मैं पहुंच चुका हूं रेलवे स्टेशन। कौन सा रेलवे स्टेशन है ये? मैं ट्रैवलिंग कर रहा हूँ लखनऊ से। कहाँ से? लखनऊ से। यहाँ पर मेरी ट्रेन सुबह के सात बजकर के पैंतालीस मिनट पर है, सात पच्चीस पर मैं यहाँ पर पहुँच चुका हूँ। थोड़ी देर मुझे वेट करना होगा। जितनी भीड़ यहाँ पर आपको दिख रही है ना, ये पूरी की पूरी भीड़ भोपाल के लिए है, ठीक है। ट्रेन के अंदर बैठ करके पूरी बात बताता हूं। देखो ट्रेन चल चुकी है और जो मैं ट्रैवलिंग कर रहा हूं एसी थर्ड, यानी कि थर्ड एसी में ट्रैवलिंग कर रहा हूं, जो कि लखनऊ से मेरा भोपाल तक का जो किराया लगा वो 912 या फिर 930 के आसपास का लगा है, ठीक है। तो अगर आप स्लीपर में ट्रैवलिंग करते हैं जिसमें एसी नहीं होती है तो उसको आप डिवाइड बाई थ्री कर दें, इसका मतलब तीन सौ रुपये में आप लखनऊ से भोपाल बहुत आराम से पहुँच सकते हैं, ठीक है। देखो खर्च करने के लिए तो कोई लिमिट ही नहीं होती है, कितना भी एक दिन में तो एक करोड़ भी खर्च कर सकते हो, है ना। लेकिन हमें क्या है, बहुत आसानी से सस्ते में पहुंचना है। मुझे स्लीपर में मिली नहीं, एसी मिली और मुझे जल्दी जाना था, इसलिए मैंने टिकट कराया था, ठीक है। तो आप स्लीपर में टिकट कराओगे तो तीन सौ रुपये में लखनऊ से भोपाल आराम से पहुंच सकते हैं। आप अपने हिसाब से देख लेना कि आप जहां से ट्रैवलिंग कर रहे हैं वहां से किराया वगैरह क्या कुछ चीज़ें वहां पे हैं, ठीक है। लेकिन बहुत सारे लोग कहते हैं भैया तीन सौ भी ज़्यादा है, आप बताओ हम क्या करें। तो अगर आप टू एस यानी कि बैठ करके जाना चाहते हो तो बैठ कर जाने का जो किराया होगा मात्र एक सौ अस्सी या फिर दो सौ रुपये है। सोचो लगभग छह सौ सात सौ किलोमीटर जाने के लिए किराया आपको ट्रेन से जाने के लिए दो सौ से दो सौ बीस रुपये मात्र देने होंगे। आप बहुत आराम से सीहोर सॉरी भोपाल पहुंच सकते हो, ठीक है। लेकिन मुझे अभी यहाँ पे पता चला कि जो मेरी ट्रेन है तो वहाँ से भोपाल से थोड़ा सा कट जाएगी। एक स्टेशन वहाँ पे पड़ता है संत हरिदास नगर या फिर हरिदामपुर करके कुछ है, आई एम नॉट श्योर. तो वहाँ पे ये ट्रेन जाएगी, फिर भी कोई दिक्कत नहीं है। वो भोपाल से, वो सीहोर से और थोड़ा सा नज़दीक हो गया है। भोपाल से 35 किलोमीटर सीहोर था और संत हरिदास नगर से ये डिस्टेंस हमारी हो गई 25 किलोमीटर, ठीक है। तो आप सीधा मेरी ट्रेन चल रही है, नज़ारों का लुत्फ उठाइए और श्री शिवाय नमस्तुभ्यम कमेंट सेक्शन में लिखते जाइए, क्योंकि मैं दर्शन आपको करा रहा हूँ सीधा सीहोर के लिए, जिससे आप आसानी से पहुंच करके रुद्राक्ष को ले सकते हैं, ठीक है। चलिए चलते हैं और अब मैं सीधा मिलता हूं संत हरिदास नगर में, ठीक है। देखो ट्रेन से उतर चुका हूं और यहां पे मैं स्टेशन से बाहर जा रहा हूं। ये स्टेशन का नाम है संत हरिदास नगर। ये वीडियो मैं बाद में बना रहा हूं, रिकॉर्डिंग पहले की गई थी, वीडियो में बोल मैं बाद में रहा हूं, ठीक है। तो इसके लिए माइंड मत करना।
ठीक है, यहाँ पे मैं उतर चुका हूँ। यहाँ से बाहर जाने के लिए मैंने पूछा कि वहाँ से भोपाल वगैरह मिलेगी कि नहीं मिलेगी। लोगों ने बताया एक चौराहा पड़ता है, वहाँ पे आप जाओ, बहुत ही आसानी से वहाँ पर आपको सीहोर के लिए सीधा kubreshwar dham के लिए आपको वहाँ से बस मिल जाएगी। मैं लगा बहुत सही बात है। उन्होंने कहा, मैंने पूछा कि, किराया कितना लगेगा, उन्होंने बोला तीस रुपये लगेगा। ठीक है, तो चलिए चौराहे पर पहुँच चुके हैं। चौराहे से ये जो आपको दिख रही है एक बोलेरो टाइप की गाड़ी आई है, मुझे इस चौराहे को क्रॉस करना है, उस साइड जाना है, दूसरी साइड। और दूसरी साइड से ये जो हाईवे आपको दिख रहा है ना, ये हाईवे है हमारा भोपाल इंदौर हाईवे। एक बस आएगी, उस बस में मुझे बैठना होगा, सीधा पहुंचेंगे कुबेरेश्वर धाम, है ना। बस में ट्रैवलिंग कर रहा हूँ, पहुँच चुका हूँ। किराया भाई ने लिया है मुझसे सिर्फ पैंतीस रुपये। लोगों ने बताया तीस रुपये, लेकिन इन्होंने मुझसे पैंतीस रुपये लिए। कोई दिक्कत नहीं है, आराम से मैं बैठ गया हूँ। लेकिन भीड़ बहुत ज़्यादा थी बस में और ये बस सीधा सीहोर ही जाएगी, उससे आगे ये बस नहीं जा रही है। और जितने भी लोग आपको दिख रहे हैं सभी कुबेरेश्वर धाम जाने वाले हैं, तो आप उसके लिए बिल्कुल परेशान मत हुआ करो कि भैया वहाँ कोई जानता है कि नहीं जानता, बच्चा बच्चा जानता है। ठीक है, अब बस से उतरता हूँ, फिर दर्शन कराता हूँ कुबेरेश्वर धाम के। ये मैं बस से उतर चुका हूँ। ये जो लंबा सा हाईवे देख रहे हो ना, ये है भोपाल इंदौर हाईवे। कौन सा है? ये है भोपाल इंदौर हाईवे। अब मुझे रोड को क्रॉस करके दूसरी साइड जाना होगा, क्योंकि ये तो हम इंदौर वाली हाईवे पे हैं, हमको दूसरे साइड जाना है। देखो कुछ लोग जा रहे हैं ना रोड क्रॉस, रोड को क्रॉस करके, इसी तरीके से मुझे भी रोड को क्रॉस करके उसके बाद वहाँ पर जाना होगा। तब वहाँ पर मुझे एक गली मिलेगी, एक रोड मिलेगा जो मुझे पहुँचाएगा सीधा kubreshwar dham mandir में, है ना। चलो अब मैं भी यहाँ से चलता हूँ और आपको फिर दर्शन कराता हुआ चलूंगा कि कौन सा मंदिर है और कैसे क्या चीज़ें हैं। वैसे पहले बता चुका हूँ, चार बार मैं जा चुका हूँ सीहोर, लेकिन बहुत लोगों ने कहा भैया आप किराया ज़्यादा बता दिए थे। तो देखो उस जिस टाइम पे मैं गया था ना, दो साल पहले गया था, ये वाली वीडियो रिसेंट की है, दो महीने पहले की, किराया बहुत कम हो गया है। मुझे, मैं आपको बताऊँ, लखनऊ से यहाँ तक पहुँचने में ना मुझे सिर्फ और सिर्फ, अगर आप स्लीपर में आते हो तो सिर्फ आप चार सौ रुपये में यहाँ तक पहुँच जाओगे। ठीक है, तो रोड ये जो आप देख रहे हो ना, ये कुबेरेश्वर धाम तक का रोड है। ठीक है, कुबेरेश्वर धाम तक का रोड है। और वहाँ पहुँच के मैं बहुत शौक हुआ, बिल्कुल कह सकते हो कि मुझे आश्चर्य हुआ कि हाईवे से जो मोड़ घूमता है ना kubreshwar dham mandir में, पूरा मोड़ से लेकर के और मंदिर तक इतनी दुकानें खुल गई कि मैं परेशान हो गया। मैं कहा जब मैं पिछली बार आया था वहाँ पे एक शॉप नहीं थी, एक दुकान नहीं थी, और आज के टाइम पे आप खुद वीडियो में देख सकते हो कितनी ज़्यादा दुकानें यहाँ पर खुल गई हैं। कोई भी चीज़ की आपको खोजना ही नहीं पड़ेगा। खाना खाना है खाना खा सकते हो, पानी पीना है पानी के लिए मिलेगा, कुछ भी जो भी आपको नीड होगी सारी चीज़ें kubreshwar dham mandir के पास में मिलेंगी। तो जो भी लोग रुद्राक्ष लेने के लिए जा रहे हैं परेशान ना हो भैया खाएंगे कहाँ पे, पिएंगे कहाँ पे, रहेंगे कहाँ पे, बहुत सारे होटल मिलेंगे। जितनी धर्मशाला यहाँ पर आपको दिखेगी सारी की सारी आपको फ्री दिखेगी, एकदम मुफ्त, है ना। दर्शन करिए, सामने आपको दिख रहे होंगे ये जहाँ पर बैठ करके गुरुजी कथा को कहते हैं, ये दर्शन आप यहाँ पर कर रहे हैं। सीधा मैं आपको दर्शन करा रहा हूँ। तो एक बार जिसने अभी तक कमेंट में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम नहीं लिखा तो नीचे कमेंट में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम जरूर लिखना है। ठीक है, जितनी भी एक चीज़ और आपको बता दूं, यहाँ पे बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ मुझे लगी, जितनी भी शॉप यहाँ पर आपको दिख रही है ना, सारी की सारी दुकानों में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जप ही आपको देखने को मिलेगा। इतना सुंदर वहाँ पे माहौल होता है ना। तो बिल्कुल परेशान नहीं होना है, आराम से जाना है, रुद्राक्ष को लेकर के ही आना है, है ना। चलो अब मैं सीधा अंदर चलूँगा, उसके बाद आपको पूरा का पूरा प्रांगण दिखाता हूँ कि कैसे पूरा प्रांगण है और कितने बड़े में है और हमें रुद्राक्ष मिलेगा कहाँ पे, कौन-कौन सी चीज़ की ज़रूरत वहाँ पे हमें होने वाली है। ये जो आप देख रहे हो कितनी शॉप है, जो भी चाहो बच्चों के लिए खिलौने भी मिल जाएंगे, सब कुछ मिल जाएगा, डमरू, धतूरा, शमी पेड़, जो चाहो सो मिलेगा, है ना। चलो अब ये तो सारी चीज़ें हो गई, किराया भी मैंने बता दिया, सब कुछ बता दिया। अब अंदर जब मैं चलूँगा ना तो आपको रुद्राक्ष वाली जो लाइन होगी ना, वहाँ पर एक इंटरेस्टिंग चीज़ आपको दिखाने की मैं कोशिश पूरी करूंगा, जिससे आपको अच्छे से समझ आ जाएगा कि आपको पहुंचना कैसे है और क्यों वहां पर जाना होगा रुद्राक्ष को लेने के लिए, ठीक है। चलिए अब बिल्कुल यहां पे पहुंच चुका हूं, गेट के अंदर हम एंट्री लेते हैं और पहुंचते हैं सीधा प्रांगण में। यहाँ पे अंदर मैं एंट्री ले रहा हूँ, ठीक है। ये पूरा अंदर देखो, ये पूरा आपको दिख रहा है ना, पूरा का पूरा kubreshwar dham, कितने बड़े-बड़े पत्थर हैं। ये सिर्फ ये kubreshwar dham mandir को बनाने के लिए पूरे पत्थर लगाए गए हैं। इस समय जिस टाइम पे मैं गया दो महीने पहले, kubreshwar dham mandir के अंदर जाना बिल्कुल अलाउ नहीं था, क्योंकि वहाँ पे बहुत अच्छे तरीके से काम चल रहा था। और सामने दर्शन करिए आप, यहाँ पर बैठ करके, ये मंदिर नहीं है जो मैंने आपको जूम करके दिखाया था, नहीं, ये था जहाँ पर गुरुजी बैठ करके कथा को कहते हैं, है ना। kubreshwar dham mandir तो अभी बिल्कुल निर्माणाधीन है, अभी मतलब वो बन ही रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। वहां पर आप पहुंचेंगे तो अंदर प्रांगण में भी आपको क्या मिलेगा, पानी पीने के लिए मिलेगा, खाना मिलेगा, जो भी चीज़ चाहोगे सब मुफ्त मिलेगा। ये जो दर्शन आप कर रहे हो ना, यही है kubreshwar dham mandir. यहाँ पर अभी एंट्री बंद है क्योंकि काम वगैरह बहुत ज़ोरों से चल रहा है। ट्रक से देख रहे हो, सामान ट्रक से उतर रहा है, बहुत बहुत भयंकर वहाँ पर भीड़ होती है। ये सामने देखो दान कार्यालय है, अगर आप जाते हो वहाँ पे कुछ अपने हिस-, अपना हिस्सा, अपना कमाई का हिस्सा कुछ देना चाहते हो भगवान कुबेरेश्वर धाम को, तो वहाँ पर आप दान कर सकते हैं, उसकी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पर सीधा चलिए, पूरा दर्शन में आपको लाइव, जब मैं वहाँ पे गया था, जितने भी लोग लाइव थे देखे होंगे कि मैंने पूरा दर्शन वहाँ पे कराया था। अब यहाँ पर मेन बात आती है, भैया सब कुछ तो बता दिया आपने कि भैया तीन सौ अस्सी रुपये में पहुँच जाओगे अपने घर से आप सीहोर। अब ये बता दो कि वहाँ पे रुद्राक्ष कैसे मिलेगा। रुद्राक्ष से पहले एक चीज़ बता दूं, kubreshwar dham के अंदर एंट्री लेते टाइम ना किसी को एक पैसे मत देना, एक पैसे मत देना किसी को कुछ भी, कोई कितना भी कहे भैया रुद्राक्ष दिला दूंगा, ये कर दूंगा, एक पैसे देना नहीं। वहाँ पे मंदिर के अंदर आप एंट्री ले लिए, सारी चीज़ें मुफ्त, सब कुछ फ्री, रहना खाना पीना सब कुछ फ्री है, आपको कहीं पर भी एक रुपये पेमेंट करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ये तो हमने बात कर ली है कि पूरा दर्शन आपको मैंने करा दिया, कौन सी चीज़ें क्या है, कैसे पहुंचोगे और कौन सी क्या सारी चीज़ें मैंने यहाँ पर आपको बता दी है, ठीक है। एक चीज़ और आपको बताना चाहूँगा कि जितने भी बुजुर्ग होंगे आपके घर के, उनको लेके मत जाना, प्लीज़ लेके मत जाना, भीड़ बहुत ज़्यादा होगी रुद्राक्ष महोत्सव में। और जो छोटे बच्चे होंगे, जो गोद में खेलने वाले होंगे, उनको भी लेके मत जाना। मैं नहीं चाहता हूँ कि कोई रिस्क आप लें, है ना। प्लीज़ ये एक आप छोटा भाई या फिर बड़ा भाई मान करके मेरी बात को आप मान लें और इस चीज़ को समझ लीजिएगा, ठीक है।
तो उम्मीद करता हूँ सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। आप जो भी बुरी लगी हो मेरी बात उसको माफ़ कर दीजिएगा, लेकिन मैं ये चाहता हूँ कि कोई बुज़ुर्ग कोई जाए वहाँ पे परेशान ना हो, कोई बच्चा परेशान ना हो, ठीक है। अब चलो बताता हूँ रुद्राक्ष के बारे में, ठीक। ये लाइन देखो, जब दो महीने पहले मैं गया था ना, ये शायद ही मैंने आपको बताई दिखाई भी थी, मुझे याद नहीं है। यहाँ पर जितने लोगों के हाथ में देखो ना क्या है, पर्ची है। कौन सी पर्ची है? कोई और पर्ची नहीं दिखानी आपको कि कहीं से जुगाड़ लगा लो, सोर्स लगा लो, मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री से, नहीं। वहाँ पर सीधा सिंपल सा आपको दिखाना होगा, डॉक्टर की पर्ची दिखाओ और रुद्राक्ष लेके चले जाओ, बस यही काम करना था वहाँ पे, और कुछ नहीं करना था। अब कहोगे भैया एक बात बताओ, अब जब हम 16 से 22 के बीच में जाएंगे रुद्राक्ष को लेने के लिए तो क्या तब भी हमें ये सब दिखाना पड़ेगा? जी नहीं, आपको फिर कुछ भी नहीं दिखाना है, सिर्फ जा करके लाइन में लग जाना है और रुद्राक्ष आपको मिल जाएगा। जे जो <laughs> सॉरी जो लोग जाओगे उन्हीं को मिलेगा, ऐसा नहीं कि मेरे पापा बीमार है, मेरे काका बीमार है, मेरे चाचा बीमार है, जी नहीं, तब तो बिल्कुल नहीं मिलने वाला है। जो लोग जाएंगे लाइन में लगेंगे उनको मिल जाएगा। यहाँ तक कि आईडी भी दिखाने की ज़रूरत नहीं है आपको, कह दो भैया हम आए हैं हमको रुद्राक्ष दे दो, वो आपको रुद्राक्ष दे देंगे, बस, और कुछ नहीं करना। सभी के हाथों में उस टाइम पर देखो डॉक्टर की पर्ची थी तभी मिल रहा था, वरना नहीं मिलता, ठीक है। चलो ये तो बात बता दी, अब और बताते हैं सारी चीज़ें, ठीक है। ये देखो, जो सब लोग कहते हैं गौशाला वहाँ पे कैसी है भैया एक बार दिखाना, तो यहाँ पे मैं पहुँच के ना थोड़ा सा आश्चर्य मुझे ये हुआ कि वहाँ पे जितनी गौ माता थी ना, कोई कुपोषण का शिकार थी नहीं, सब एकदम हष्ट पुष्ट। मुझे देख के इतनी खुशी हुई, पता नहीं कितनी गौशाला में मैं गया हूँ, वहाँ पर देखा हूँ कि दो चार गाय ऐसी दिख जाती हैं, चाहे बीमार हो जाती हैं चाहे कुपोषण हो जाती हैं, लेकिन यहाँ पर जब मैं गया ना, देख लो आप, आप अपने आंखों से देखो, यहाँ पे कुछ छुपाने जैसा नहीं है, वीडियो में आपको दिख रहा होगा, एक भी गाय आपको कमजोर नजर नहीं आएगी, सभी बिल्कुल हष्ट पुष्ट यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगी, ठीक है। ये तो हो गई हमारी गाय गौ माता की बात। बहुत लोग कहते हैं भैया खाने का बता दो, वहाँ पहुँच के सबसे ज़रूरी तो खाना ही होता, खाना कैसे मिलेगा? तो वहाँ पहुँच करके खाना बिल्कुल फ्री, बहुत सारे भंडारे देखने को मिलेंगे। हाँ भीड़ होगी, इसीलिए मैंने मना किया किसी भी बुजुर्ग को, किसी भी बच्चे को लेके मत जाना, वरना आप परेशान हो जाओगे। रुद्राक्ष तो एक दूर की बात है, आप परेशान अलग से होगे। तो यहाँ पर पूरा सीता की रसोई खुली हुई होती है, दोपहर का भोजन का टाइमिंग है, रात्रि भोजन का टाइमिंग है, एक भी पैसा देने की जरूरत नहीं भैया ये दस रुपये ले लो हमको दे दो, नहीं, पूरा देखो यहाँ पर लिखा हुआ है सब कुछ। हाँ ये है कि आपको जो थाली में खाना खाओगे वो खुद धुल करके रखना है, वहाँ पहुँचना तो सेवा करना, मेहमान बन के मत जाना, और आपको रुद्राक्ष मिलेगा। कोशिश की मैंने बहुत अच्छा समझाने की, उम्मीद करता हूँ सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी, कैसे पहुँचना है कैसे नहीं, इंटरनेट पर सारी चीज़ें हैं, ट्रेन वगैरह देख लेना अपने हिसाब से। मैंने लखनऊ से ट्रैवलिंग की थी, अब आप लोग दिल्ली बम्बई पता नहीं कहाँ कहाँ से हो, तो मैं किसको किसको बता पाऊंगा भैया कैसे पहुँचो, तो आप अपने हिसाब से देख लेना, ट्रेन वगैरह देख लेना कैसे पहुँचना है कैसे नहीं जाना है, ठीक है। मैंने बता दिया प्राइस आपको 400 में तो आराम से पहुंच जाओगे, कोई दिक्कत नहीं, कहीं से आओगे पहुंच जाओगे, ठीक है। तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिए, आवाज़ जो भी लोग पहली बार सुन रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।